कख्षा आठ विशय नहितिक शिक्षा पाठ चार पांडों की परिक्षा पांडों को आप जानते हैं बारव वर्ष का बनबास मिला था अब फिर उसके बाद एक वर्ष का अग्यातवास बारव वर्ष के बनबास का समय बीच चुका था अब अग्यातवास शुरू हुई होने वाला था इतने में जिनके यहां पांडों लोग रुके हुए थे उनकी अरण माने अग्नी जलाने की लकडी लेके एक हिरन भाग गया उसने उस ब्राहमर ने पांडों से कहा युधिष्ठित से कहा कि अब अग्नी प्रजलित कैसे होगी तब पांचों पांडों उसके पीछे दोड़े लेकिन हिरन कहीं ओज़ल हो गया मिला नहीं फिर वहीं पांडों रुके हुए थे प्यास से प्यागुल हो गये तब फिर युदहिस्ठिड ने सबसे पहले नकूल को फेजा पानी लाने के लिए, वो जब तालाब के किनारे पहुंचे तो किसी की आवाज आए ठहरो, पहले मेरे प्रस्णों का उत्तर दो तब पानी पीओ, नकूल नहीं माने, पानी प्यास से ब्याकूल थे, पी लिया, वो बेहोस ह हो गए, खतम हो गए, फिर इसी तरह से सहदेव गए, भीम गए, अर्जुन गए, किसी ने भी ब्यास से इतने ब्याकूल थे, उन्हों ने यच्छ की बातों पर ध्यान नहीं दिया, और वो सब मृत हो गए, बार में युधिष्ठिर गए, युधिष्ठिर ने भी आवाज सुनी, वो धर्मराज थे, उन्होंने वो रुख गए, पाने नहीं पिये, उन्होंने उनके प्रस्णों, यच्छ के प्रस्णों का समचीत उत्तर दिया, जैसे यच्छ के प्रस्ण थे, विभत्ति में मनुस्य का साथ ही कौन देता है, उन्होंने का धैर ही मनुस्य का साथ देता है फिर पूछा यह सो अलाव का एक मात रुपाग क्या है तुन्हों ने कहा दान कहा हवाग से तेज चलने वाला कौन है मन विदेश जाने वाले का साथी कौन है विद्या किसे त्याग कर मनुष्ट सबकाप्री हो जाता है हंकार को त्याग कर आद याद नर्ड बहुत स समझते हैं कि हमारी मृत्यू कभी नहीं होगी यही सबसे बड़ा आश्यर है युद्धिश्टिर के प्रस्णों के इन उत्तर से यच्छ प्रसंद हो गया और वहां यमराज धर्मरावो साच्छा धर्मराज थे उन्होंने का तुम किसी एक भाई को जीवित कर सकते हो तब ने नकुल के लिए कहा तो यच्छ ने पुछा तुमने भीम या आरजुन को क्यों नहीं कहा तो काव यह हमारी बिमाता का पुत्र है कम से कम दोनों माताओं के एक पुत्र तो जीवित रहेंगे यच्छ बहुत प्रसंद हुआ और सब को जीवित कर दिया अब इसके अभ्य यच्छ के प्रस्णों का उत्तर किसने दिया धिश्ठिर ने पानी लेने सबसे पहले कौन गया नकुल बांडों के पास रोता हुआ कौन आया ब्राहमड पांडों को कितने वर्स का ग्यात वास मिला एक रिप्तस्थान के पूर्टि करे अरण की लकडी अरण पहले में दूसरा ख जो है इसका किताब में दिया भी नहीं गया है और तीसरा ग अरजुन खुपित होकर सब्द में दी बांड चलाने लगे परंत उसका कोई अर्थ पूर्ण न निकला ग्या पांचों पांडों ठके हुए प्यास से ब्याकुल एक बरगत की छाया में बैठ ले सबसे पहले सहदेव ने जलासाय पर पहुंच कर पाने पिया सर्थ यच्छ ने सभी भाईयों को जीवित होने कासे रवात दिया सर्थ यच्छ ने सभी को पानी पीने से पहले सचेत किया था सर्थ विपत्य में धैर ही वनुश्यकार अच्छप होता है सर्थ बड़े प्रस भाण बहुत reduce घ्टि विर्ण नहीं रहे गी तो हम अग्णी कैसे चलाएंगे पांडों को कितने वर्सों का बनबास मिला था 12 वर्स बदबास मिला था एक वर्स का ज्यातवास मिला था ये शते नकुल को किस प्रकास सचेवित किया उसको का था ठोहरों पहले मेरे प्रस्णों का उत्तर दो फिर पाने क्यों युद्धिस्थिर के चारों भायों के साथ जो घटना घटी उसे अपने सब्तों में लिखे तो यह तो मैंने आपको वीडियो में बताया हिए बीप्यत्ति और परिशितियां चाहे ज